दो हजार उन्निस का चुनाव मोदी सरकार के लिए किसी अगनी परिक्षा से कम नहीं है जीत तक पहुचने के लिए बीजीपी की रहा कड़ी चुनोतियों से भरी हुई है लेकिन इस बीच अपने ही घर से बगावत के सुर उठने लगे है एक बार फिर मोदी सरकार की सहियोगी पाटी शिफसेना ने मुख्य पत्र के जरिये बीजीपी पर जम का निशाना साधा है दस है कुछ वक्त पहले इशारो ही इशारो में टीडीपी के प्रमुक और आंधर प्रदेश के सियम चंदरबाबु नाइडू ने बीजीपी से अलग होनी की बात कही थी जिसको लेकर अपने मुख्य पत्र सामना के जरिये शिफसेना ने भी सरकार पर हमला बोला है वक्त आ गया है कि देश की राजनीती में बीजेपी को गटबंधन के लिए अच्छे मित्र नहीं मिलेंगे इसलिए उन्हें दूसरे घ्रह से मित्र खुजने होंगे वैसे कि पहली बार नहीं है जब शिफसेना ने मुधी सरकार पर तीखे बान छोड़े हो लेकिन इस बार बीजेपी के दोस्तों और उनकी दोस्ती पर सवाल खड़े करके दोनों ही पार्टियों के बीज खुदी खाई और गहरी हो गई है